नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप लो इन्वेस्टमेंट बिजनेस में स्टार्टअप कर सकते हैं। लो इन्वेस्टमेंट बिजनेस का मतलब होता है कि आपको किसी विशेष राशि या पूंजी का उपयोग नहीं करना पड़ता है या कम पूंजी में निवेश करना पड़ता है। इसका मकसद होता है कि कम पूंजी में भी आप अपना व्यवसाय शुरू कर सकें। इसके लिए आपको अधिकतम संसाधनों की आवश्यकता नहीं होती है और आप अपनी अवधि और ध्यान को अधिक अपने उत्पाद और सेवाओं को बेहतर बनाने में समर्थन कर सकते हैं। पहले चरण में आपको अपने व्यवसाय की तैयारी करनी होगी। इसमें आपको अपने बिजनेस आइडिया का चयन करना होगा, जिसमें आपका रुचि हो और जिसमें आपके पूरे विश्वास के साथ उत्पाद या सेवा प्रदान कर सकते हो। आपको अपने व्यवसाय की संरचना को ध्यान में रखकर और एक स्वार्थीय व्यापार मॉडल का चयन करना होगा, जो आपको आपके पर्यावरण के अनुसार सबसे अधिक लाभ कमाने में मदद कर सकता है। व्यवसाय की तैयारी में आपको अपने लक्ष्य लक्ष्य और विशेषज्ञता का प्लानिंग करना होगा। बिजनेस प्लान एक महत्वपूर्ण चरण है जो आपको अपने व्यवसाय की संरचना और व्यवसाय की योजना को स्पष्ट करने में मदद करता है। इसमें आपको अपने व्यवसाय के लक्ष्य, आपके उत्पाद या सेवाओं का विवरण, आपके बाजार और उपभोक्ताओं का विश्लेषण, विपणन रणनीति, आपके वित्तीय योजना और आपके व्यवसाय की प्रगति के लिए एक विश्वसनीय रणनीति का विवरण होना चाहिए। बिजनेस प्लान तैयार करने में आप अपने व्यवसाय के लिए एक साफ दिशा प्रदान करते हैं और आपके व्यवसाय को स्थायी रूप से सफलता की ओर ले जाने में मदद करते हैं। अपने व्यवसाय को पंजीकृत करना अनिवार्य हो सकता है और इसमें आपको स्थानीय नियमों और विनियमों का पालन करना होगा। आपको अपने व्यवसाय के लिए एक उपयुक्त व्यावसायिक पंजीकरण प्राप्त करने की आवश्यकता हो सकती है, जैसे कि लाइसेंस, टैक्स पंजीकरण, एजीएसटी पंजीकरण और अन्य आवश्यक दस्तावेजों की प्राप्ति। यह आपके व्यवसाय को कानूनी रूप से स्थापित करेगा और आपके व्यवसाय को सरकारी प्रोसेसेस के अनुसार चलाने में मदद करेगा। एक लो इन्वेस्टमेंट बिजनेस में स्टार्टअप करने का एक अन्य महत्वपूर्ण पहलू है निवेशकों की खोज। यह आपके व्यवसाय के लिए पूंजी और समर्थन प्रदान कर सकता है। आपको अपने व्यवसाय के लिए उपयुक्त निवेशकों को ढूंढने के लिए अपने विचारों और आइडिया को अच्छी तरह से प्रस्तुत करना होगा। इसमें आप अपने बिजनेस प्लान, स्वावलंबिता और वित्तीय प्रासंगिकता के बारे में विस्तार से बता सकते हैं। निवेशकों को आपके व्यवसाय में रुचि होने पर विश्वास कराने के लिए आपको अपने व्यवसाय के अच्छे प्रतिसाद के साथ विश्वसनीयता और संदेश को बुनियाद बनाने की आवश्यकता होगी। अगला महत्वपूर्ण कदम है अपने व्यवसाय की विपणन रणनीति को तैयार करना।
यह शामिल करता है कि आप अपने उत्पाद या सेवाओं को किस तरह से बाजार में प्रसारित करना चाहते हैं, आपके लक्ष्य क्या हैं और आप किस तरह के उपयोगकर्ताओं को लक्ष्य कर रहे हैं। विपणन रणनीति आपके बिजनेस के सफलता के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह आपके उत्पाद या सेवाओं को अपने लक्ष्य के अनुसार बाजार में प्रसारित करने और उन्हें ग्राहकों तक पहुंचाने में मदद करती है। इसमें आपको विपणन प्रचार के लिए अलग अलग माध्यमों का उपयोग करने की योजना बनानी चाहिए, जैसे कि सोशल मीडिया, ब्लॉगिंग, वेबसाइट या अन्य विपणन प्रचार के माध्यम। अपने लो इन्वेस्टमेंट बिजनेस की शुरुआत के लिए आपको संसाधनों को प्राप्त करने की आवश्यकता होगी। इसमें आपको विभिन्न स्रोतों से वित्तीय संसाधनों की तलाश करने, जैसे कि बैंक ऋण, स्वर्ण ऋण, स्टार्टअप ऋण या वेंचर कैपिटल की तलाश करने की जरूरत हो सकती है। आपको भी अपने स्वयं के इंटरनेट पर वित्तीय संसाधनों को खोजने के लिए ऑनलाइन लेन देन के प्लेटफॉर्म का उपयोग करने की आवश्यकता हो सकती है। संसाधनों की प्राप्ति केवल वित्तीय नहीं होती है, बल्कि आपको व्यवसाय के लिए अन्य स्रोतों को भी प्राप्त करना होगा, जैसे कि उत्पादन सामग्री, उपकरण और विभिन्न सेवाओं के लिए आवश्यक इंफ्रास्ट्रक्चर। आखिरकार बिजनेस की शुरुआत का समय आता है। इसमें आपको अपने व्यवसाय को प्रारंभिक चरण में लाने के लिए आवश्यक उपकरण, संसाधन और वित्तीय सहायता को प्राप्त करना होगा। आपको अपने व्यवसाय के शुरुआती चरण के दौरान अपने व्यवसाय को प्रबंधित करने और समय, धन और ऊर्जा के साथ सफलता की ओर आगे बढ़ने के लिए तैयार रहना होगा। इसके साथ ही आपको अपने व्यवसाय की प्रगति को नियमित रूप से मॉनिटर और अनुमान लगाने की आवश्यकता होगी ताकि आप अपने लक्ष्यों की दिशा में अग्रसर हो सकें। एक उदाहरण के रूप में, विवेक नामक व्यक्ति ने अपनी पूर्व अनुभवों और विशेषज्ञता का उपयोग करके एक नए लो इन्वेस्टमेंट बिजनेस शुरू किया। उन्होंने अपने पूर्व अनुभव का उपयोग करके अपने क्षेत्र में एक आवश्यकता को पहचाना और एक नए उत्पाद के रूप में एक अनोखा समाधान विकसित किया। उन्होंने अपने व्यवसाय के लिए निवेशकों को ढूँढने में सक्षम हुए और अपने व्यवसाय को सफलता की ऊंचाइयों तक पहुंचाया। लो इन्वेस्टमेंट बिजनेस में स्टार्टअप करना एक रोमांचक और प्रोत्साहक अनुभव हो सकता है। इसमें आपको संघर्ष, संघर्ष और संघर्ष के बीच निरंतर सीखने का अवसर मिलता है, जो आपको व्यक्तिगत और पेशेवर तौर पर विकसित करता है। लेकिन समय, ऊर्जा और परिश्रम के साथ एक लो इन्वेस्टमेंट बिजनेस स्टार्टअप से संघर्ष करने के बावजूद यह आपके लिए अद्वितीय और सतत रोजगार के माध्यम बन सकता है। उसे प्रबंधित करने के लिए धैर्य, ध्यान और प्रतिबद्धता की आवश्यकता होती है। लेकिन जब आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त करते हैं तो यह सभी मेहनत और उत्साह यात्रा के लिए वास्तव में लायक होता है। अगर आपको यह विचार उपयोगी लगा हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।